हलो फ्रेंट्स लर्न इंग्लिश त्रू करेंट एफस के वीडियो में अब देखते हैं कि नया करेंट एफस क्या हो रहे हैं कंट्री में और इसके त्रू इंग्लिश कैसा सीखा जाएं तो फर्स्ट वर्ड है हमारा जली कट्टू यह एक्शली इंग्लिश वर्ड नहीं है तमिल वर्ड है लेकिन नियूस में है तो बता रही हूं जली कट्टू का मीनिंग है बुल टेमिंग तमिलनाडू में तमिलनाडू का एक ट्रेडिशनल गेम है ये बुल्टेमिंग का इसको हुमन राइट्स के एगिनेस्ट है और अनिमल राइट्स के बहुत है इस वज़े से सुप्रीम कोर्ट ने बैन किया है इस गेम को लेकिन पूरे तमिलनाडू के तमिलियंस आपने कल्चर के कल्चर के हिसाब से है कल्चर के एगिनस्ट ऐसे जजज्मेंट्स नहीं देना चाहिए करके प्रोटेस्ट कर रहे थे, तो सेंट्ल गोवर्मेंट इल्ड हो गई और स्टेट गोवर्मेंट को ओर दिया कि औरिनेंस लाया जाए, सुप्रीम कोट के ओर एगनेस्ट और बुल टेमिंग को इस जल्ली कट्टू को फिर से चालू किया जाए तो फर्स्ट वर्ड है जल्ली कट्टू, इसके बारे में एक सेंटेंस इंट्रस्टिंग आया था, कि the journey of जल्ली कट्टू has turned from a local event to Tamil totem. तो नेक्स्ट वर्ड है, टोटेम, तो टोटेम का मेनिंग है, आइडेंटिटी, तो the journey of जल्ली कट्टू has turned from a local event to Tamil आइडेंटिटी, तो पूरे तमिलियन अपना आइडेंटिटी समझ रहे थे हैं इसको, तो सुप्रीम कोट के ओर्डर, इसके बान करने का ओर्डर, मान नहीं रहे थे, प्रोटेस्ट कर रहे थे, तो ओर्डिनेंस लाना पड़ा, तो सेकेंड वर्ड है, टोटेम, और नेक्स्ट वर्ड है, पीएम मोधी, कच गुजरात में, एक इवेंट अटेंड कर रहे थे, जिसमें, यूनियन स्पोर्ट्स, कल्चर, और टूरिजम मिनिस्टर्स, सारे स्टेट्स के स्पोर्ट्स, कल्चर, टूरिजम मिनिस्टर्स, अलोंग विद यूनियन मिनिस्टर्स, एक मेट कर रहे थे, कि कंट्री के स्पोर्ट्स को, कल्चर को, टूरिजम को, बढ़ावा कैसे किया जाए, इसमें पीएम मोधी, इनागरे किये थे, speech दे रहे थे, कहा रहे थे कि सारे ministers, सारे departments, सारे ministries, सारे states अच्छा काम कर रहे हैं, but they are working in silos, तो next word है, silos, देखते हैं, silos क्या है, तो sentence के हिसाब से तो लग रहा था कि कुछ तो agonist बोल रहे थे, तो silos मतलब in isolation, तो working in silos, but not in, but not with coordination, मतलब अपना अपना काम तो सही कर रहे थे, लेकिन एक दूसरे के साथ, coordination नहीं होने की वाज़े से आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, कहने के मतलब यह हैं, कि next word, यूपी में elections आ रहे हैं, ब्रोरी 11 से, तो इसके related, दो parties, SP और Congress, के बीच में alliance के लिए इन दिनों बहुत negotiations हो रहे थे, लेकिन कुछ बात बनना ही पा रहे थी, लेकिन आज प्रियांका गांधी और सोनिया गांधी के इनिशेशन की वाज़े से, कुछ 105 सीट्स, अखिलेश, जो SP के, जो UP के चीफ मिनिस्टर थे, अखिलेश, कॉंग्रेस को 105 सीट्स दिये, इसके बारे में एक बड़ी असा सेंटेंस हैं, कि, गांट प्रियुंक जो खिलेश, आजrontेंस हैं, टो ने सेंटुलन देविंचोंग्रेंस हैं,ette बड़ी नंग्रेंस हैं टो में आजिएंड टूने टो सेंट्सें अटे आजसीन स्क्राइंस हैं,ак Зबड़ी स्ट आज़ी जनिक्तेंस, तो दिनावमेंट का मेनिंग है आउटकम और रिजल्ट तो इस गिविंग सेट ओफ वन हनेट फाइव सिगनल एडिनावमेंट तो नेगोशेशन बेटिन एस्पे और कॉंग्रस तो इन प्लेस आउटकम और रिजल्ट तो नेक्स्ट वर्ड है इन्फिर्मिटी तो इसके रिलेटेड नियूस यह है कि एक स्टूडेंट लीडर जिनका नाम रोहित वेमुला है यह सेंट्रल उन्वर्श्टी हाइद्रावाद के एक स्टूडेंट थे दलित स्टूडेंट थे इन्होंने लास्ट यह सुइसेड किये तो इनके बारे में किसी आटिया एक्टिव कि इनके बारे में जो पैनल पॉइंट किये थे उस पैनल का रिपोर्ट चाहिए तो उस रिपोर्ट को डिनाई किया गया और जो एक्टिविस्ट आटियाई का उन्होंने अपील किया लेकिन अपलेट अथोरिटी भी डिनाई करते हुए यह बोला कि तो पैले जो दिया गया रिप्लाई उसमें कोई विपोर्ट चाहिए तो पैले जो दिया गया रिप्लाई उसमें कोई वीकनेस नहीं है कोई नेगेटिविटी नहीं है तो अपलेट अथोरिटी ने इनके अपील को डिसमिस किया थैंक यू तिल नेक्स्ट वीडियो